वो है DNA damage. जब हमारे पास डीएनए रेप्लिकेशन हो रही होती है तो उस टाइम पे कई बार इनकरेक्ट क्या होते हैं, बेसिस लग जाते हैं, तो उसकी वजह से डीएनए में डैमेज हो जाता है। जो DNA damage होता है उसको रिपेयर करना पड़ता है फिर, यानी कि डैमेज वाले डीएनए को नॉर्मल अपीयरेंस में लाना पड़ता है, नॉर्मल उसका स्ट्रक्चर रहे, नॉर्मल सीक्वेंस रहे, और इसी को हम बोलते हैं रिपेयर। बहुत सारे केमिकल और फिजिकल एजेंट भी होते हैं जो डीएनए को डैमेज करते हैं। तो इनमें से दो दो तरह के एजेंट होते हैं, एक होते हैं एंडोजीनियस एजेंट, एक होते हैं एक्सोजीनियस एजेंट। वो एजेंट जो डीएनए को डैमेज करते हैं वो म्यूटाजेनिक भी हो सकते हैं, यानी म्यूटेशन कॉज कर सकते हैं, साइटोटॉक्सिक भी हो सकते हैं, यानी उनका कोई टॉक्सि कोई टॉक्सिन हो जो अफेक्ट कर रही हो डीएनए को। DNA डैमेजिंग एजेंट जो कि म्यूटेशन कॉज कर रहे होते हैं, जिनकी वजह से बेस पेयर में चेंज हो जाता है, पोजीशन चेंज हो जाती है, कोई एक्स्ट्रा बेस पेयर लग जाता है या डिलीट हो जाता है, तो इस तरह के एजेंट को हम बोलते हैं mutagens. Types of DNA damage जो होता है, जो कि फिजिकल, केमिकल की वजह से या फिर इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से जो डैमेज हो रहा है, उसकी फोर कैटेगरीज हैं। पहला है सिंगल बेस पेयर अल्ट्रेशन। इसमें क्या होगा, सिंगल बेस में चेंज होगा, या तो डीएमिनेशन हो जाएगा, यानी सिंगल बेस में, में चेंज हुआ और अमाइनो ग्रुप रिमूव हो गया, या फिर डीप्यूरिनेशन हो जाएगा, प्यूरिन रिमूव हो जाएगा, कोई बेस इंसर्ट हो जाएगा डीएनए के बीच में, या फिर डिलीट हो जाएगा। दूसरा टाइप है टू बेस अल्ट्रेशन। इसमें जो यूवी लाइट होती हैं वो क्या करती हैं, पिरामिड पिरिमिडीन डायमर बना देती हैं। हमारा जो थाइमिन होता है वो पिरिमिडीन होता है, तो जैसे ही जो है यूवी लाइट पड़ी डीएनए के ऊपर तो थाइमिन थाइमिन का पेयर बन गया, डबल टी आ गया, तो डाइमर हो गया। तो ये सिर्फ यूवी के केस में पड़ता है। ये होता है टू बेस पेयर अल्ट्रेशन, यानी दो बेसिस में चेंज होना। तीसरा होता है चेन ब्रेक। इसमें क्या होता है, फ्री रेडिकल्स की फॉर्मेशन होती है और फ्री रेडिकल्स में आते हैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड वगैरह, तो ये जो है हार्मफुल होते हैं, डीएनए के डीएनए को डैमेज करते हैं। Then है क्रॉस लिंकेज। क्रॉस लिंकेज में क्या होगा कि ये किसके बेस बीच में होती है, जो बेसिस होते हैं सेम स्ट्रैंड या अपोजिट स्ट्रैंड में, उनके बीच में क्रॉस लिंकेज हो जाता है। तो ये चार तरह का डैमेज होता है। जो सिंगल बेस पेयर में अल्ट्रेशन की वजह से होता है तो उससे क्या होता है, जो साइटोसिन था वो यूरासिल में कन्वर्ट हो जाएगा अगर सिंगल बेस में चेंज होगा। इसी तरह से जो फाइव मिथाइल साइटोसिन है अगर उसमें चेंज हो गया तो थाइमिन में कन्वर्ट हो जाएगा, एडेनिन हाइपोजैंथीन में कन्वर्ट हो जाएगा और ग्वानिन जो है वो ज़ैंथीन में कन्वर्ट हो जाएगा।
ये भाई तुम्हारे सर्टिफिकेट।
तो ये तो था सिंगल बेस पेयर में आ, कैसे चेंज होता है। फिर होता है डबल बेस पेयर, जो मैंने अभी बताया कि यूवी लाइट पड़ेगी तो थायमिन डाइमर बन जाएगा। उसके बाद है डीएनए डैमेजिंग एजेंट्स में ही आता है स्पॉन्टेनियस एजेंट। ये इनमें क्या होता है, अगर स्पॉन्टेनियस एजेंट के through highly reactive oxygen radicals form होते हैं, इनके अंदर कौन कौन आ जाता है, hydrogen peroxide, hydroxy radical and superoxide. और ये क्या करते हैं, ये DNA damage कॉज कर देते हैं, जिसकी वजह से स्ट्रैंड में ब्रेक हो सकता है, जो नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं उनका ऑक्सीडेशन हो सकता है, और इसी तरह से डीऑक्सीराइबोज जो शुगर होती है उसका भी ऑक्सीडेशन हो सकता है। फिर उसके बाद जो रेडिएशंस होती हैं, जैसे gamma rays, X rays, ionizing जो रेडिएशंस होती हैं, वो भी म्यूटेशन कॉज कर सकती हैं डीएनए में। फिर कुछ रेडिएशन होती हैं जिसमें यूवी लाइट आती है, तो यूवी लाइट की भी अलग अलग रेंज होती है। जैसे यूवी ए वाली जो होती है वो 321 से 400 नैनोमीटर होती है। उसके बाद यूवी बी जो होती है वो 296 से 320 नैनोमीटर होती है, और UV C 100 to 295 nanometre की रेंज होती है। तो ये तीनों ही जो है DNA damage करती हैं। फिर एक्सरेज, गामा रेज, ये क्या करते हैं, जब जैसे ही डीएनए ने अब्जॉर्ब किया रेडिएशन को तो ये भी DNA damage कॉज कर देंगे। फिर आता है केमिकल एजेंट। अब केमिकल एजेंट्स में कौन कौन आते हैं, पहला तो है डीएमिनेटिंग एजेंट, जो अमाइनो ग्रुप को रिमूव कर रहे होते हैं बेसिस से। तो इनमें आता है sodium nitrite, sodium nitrate, nitrosamine, nitrous acid. दूसरे होते हैं अल्काइलेटिंग एजेंट, इसमें आते हैं dimethyl sulphate, dimethyl nitrosamine and nitrogen mustard. अब ये किस तरह की अगर म्यूटेशन की बात करें तो म्यूटेशन कब होता है डीएनए में, during replication, transcription and translation के टाइम पे होता है। और स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन मतलब कि अगर डीएनए रेप्लिकेशन के टाइम पे मिस्टेक हो गया, इंड्यूस मतलब किसी एजेंट के थ्रू अगर म्यूटेशन हो रही है, और स्पॉन्टेनियस मतलब जो नेचुरल वे में होती है। तो पॉइंट म्यूटेशन वो होती है जिसमें सिंगल बेस में चेंज आता है। सब ट्रांजिशन होता है जब प्यूरिन का रिप्लेसमेंट हो रहा है पिरिमिडीन से या पिरिमिडीन का प्यूरिन से, मतलब जैसे एडेनिन थाइमिन हमारे, एडेनिन ग्वानिन क्या है, प्यूरिन्स हैं, और पिरिमिडीन है थाइमिन और साइटोसिन। तो प्यूरिन एडेनिन वाला जो है वो किससे रिप्लेस हो जाए, थाइमिन, क्योंकि प्यूरिन है एडेनिन और थाइमिन क्या है हमारा, पिरिमिडीन है। इस तरह से जो ट्रांसफर ट्रांजिशन में प्यूरिन से प्यूरिन रिप्लेसमेंट होता है, हाँ एडेनिन और ग्वानिन के बीच में ही रिप्लेसमेंट होगी, जबकि ट्रांसवर्जन में उल्टा होता है, यहाँ प्यूरिन किससे रिप्लेस होता है, पिरिमिडीन से। सब्स्टिट्यूशन में क्या हो जाएगा, कोई ना कोई अमाइनो एसिड आकर के लग जाएगा।
अब पॉइंट म्यूटेशन भी दो तरह की म्यूटेशन होती है, साइलेंट म्यूटेशन और मिससेंस म्यूटेशन। साइलेंट म्यूटेशन यानी बेस पेयर में तो चेंज हो गया लेकिन वो सेम ही अमाइनो एसिड को कोड करेगा चेंज होने के बाद भी। जैसे सीरीन का जो कोड था वो था यू सी ए, अब ए की जगह पे यू लग गया, you see you बन गया, तो पहले भी वो सीरीन को कोड कर रहा था, अभी वो सीरीन को कोड करेगा, तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा उसके फंक्शन पे। मिससेंस म्यूटेशन में क्या हुआ कि वो दूसरे अमाइनो एसिड को ही कोड करने लग जाएगा जैसे ही हमने बेस में चेंज हुआ मतलब। तो इसमें क्या है, जैसे एग्जांपल you C A serine को कोड कर रहा था तो ए की जगह पे, यू की जगह पे क्या आ गया, ए आ गया, तो वो कोड किस, अब कोड क्या बन गया, ए सी ए बन गया। पहले you सी ए था, अब ए सी ए बन गया, तो वो पहले तो सीरीन को कोड कर रहा था, अब किसको करेगा, थ्रीनिन को, तो डिफरेंट अमाइनो एसिड आ गया। तो इस तरह से ये फंक्शन को अफेक्ट कर रहा है, इसको मिस सेंस बोलते हैं। नॉन सेंस म्यूटेशन वो होती है जो कि स्टॉप कोडॉन में कन्वर्ट कर देती हैं। जैसे you सी ए था ना, तो वो कन्वर्ट हो गया यू जी ए में, यू जी जी जो था वो यू जी ए में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद यू ए यू था वो यू, वो भी यू ए ए में कन्वर्ट हो गया। यू ए सी था यू ए जी में कन्वर्ट हो गया। ये सारे क्या हैं तीनों, U A A, U A G, U G A, ये सारे स्टॉप कोडॉन हैं, यानी ट्रांसक्रिप्शन को रोक देते हैं। मिससेंस म्यूटेशन का एग्जांपल होता है सिकल सेल अनीमिया, इसमें बेस पेयर में चेंज हो जाता है और पूरा फंक्शन जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, सिकल शेप बन जाती है। अब जो फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होता है उसमें क्या होता है कि हमने एक या एक से ज़्यादा बेसिस ऐड कर दिए बीच में, तो उससे पूरा शिफ्ट हो गया, फ्रेम ही शिफ्ट हो गया। जो तीन तीन का हम कोडॉन लेते हैं ना, वो पूरा ही चेंज हो गया। जब हम रीड करेंगे तो वो सारा डिफरेंट मिलेगा हमें। अब हमें ये तो पता चल गया कि DNA damage होता कैसे है, लेकिन उसको रिपेयर कैसे किया जाए, तो उसके लिए पहला मेथड होता है बेस एक्सकीजन रिपेयर। इसमें हम क्या करते हैं, जो भी केमिकल की वजह से डैमेज हुआ है उसको हमने रिपेयर करना है, चाहे वो यूरासिल में हुआ हो, हाइपोजेंथीन में हुआ हो, किसी भी बेस में हुआ हो। तो बेस एक्सकीजन रिपेयर में हम जो अबनॉर्मल बेसिस होते हैं जैसे यूरासिल, हाइपोजेंथीन, जेंथीन या अल्कालाइटेड बेसिस, उनको हमने निकालना होता है और करेक्ट वाले बेस को लगाना होता है। यहाँ पे जो एंजाइम्स होते हैं वो होते हैं DNA glycosylase, AP endonuclease, DNA polymerase one and DNA ligase. तो बेस एक्ससीजन रिपेयर में बहुत वैरायटी के हमारे पास क्या आएंगे, ग्लाइकोसाइलेज आएंगे। इनका काम क्या होगा कि डैमेज जो बेसिस हैं उनको ये रिमूव करेंगे। डैमेज बेसिस कौन से थे कि, अ, एडेनिन डीएनए में तो यूरासिल नहीं होता है, हाइपोजेंथीन भी नहीं होता है, तो इनको ये रिमूव करेंगे। सेकेंड एंजाइम आता है एपी एंडोन्यूक्लियस। इसका काम होता है उस साइड को रिकॉग्नाइज करना जहाँ पे बेस मिसिंग होते हैं, या फिर ये क्या करता है, शुगर फॉस्फेट जो बैकबोन होता है उसको ये क्लीव करता है। डीऑक्सीराइबोस फॉस्फोडाइस्ट्रेज क्या करेगा, ये भी शुगर फॉस्फेट जो है उसको रिमूव करेगा जिनके पास कोई बेस नहीं है। दूसरा मेथड होता है न्यूक्लियोटाइड एक्सक्रीजन रिपेयर। ये सिर्फ जहाँ पे बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है, बल्कि DNA damage हुआ है, वहाँ पे ये काम कर रहा होता है मेथड। और या फिर नॉन स्पेसिफिक DNA damage हुआ है केमिकल की वजह से या यूवी की वजह से। इसमें जो एंजाइम है वो है एबीसी एक्सीन्यूक्लियस, उसके बाद DNA polymerase one and DNA ligase. Xeroderma pigmentosum ये एक तरह का ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज़ होता है। इसमें जो अफेक्टेड पेशेंट होता है वो फोटो सेंसिटिव होता है, लाइट के लिए सेंसिटिव होता है और स्किन कैंसर होने के उसको ज़्यादा चांस रहते हैं। ये वाला डिसीज़ क्यों हुआ है? क्योंकि जो न्यूक्लियोटाइड एक्सक्रीजन रिपेयर वाला मेथड था उसी में ही डिफेक्ट हो गया है, तो इसकी वजह से न्यूक्लियोटाइड करेक्ट ही नहीं हो पाए और वैसे डैमेज का डैमेज ही रह गया डीएनए, तो ये डिसीज़ होता है। अब इसमें क्या आता है, ये सारे एंजाइम आएँगे पहले, फिर उसके बाद जो है एक्सीन्यूक्लियस एंजाइम आएगा जो कि जो भी डैमेज हुआ है उसको रिमूव करेगा। उसके बाद डीएनए पॉलीमरेज वन आएगा जो कि क्या करेगा, रेप्लिकेशन करेगा दोबारा से, करेक्ट बॉन्ड्स को ऐड करेगा बेसिस को, एंड then DNA ligase होगा कि अगर कोई भी निक कहीं पे रह जाती है तो उसको वो रिपेयर कर देता है। नेक्स्ट मेथड है मिसमैच रिपेयर। इसमें तो बहुत सारे एंजाइम्स आते हैं और ये जितने भी मिसमैचेस होते हैं कि हमारा जो बेसिस करेक्ट नहीं लगे हैं, कोई गलत बेसिस लग गया, एक ही जगह एक ही पेयरिंग होनी थी टी के साथ में वहाँ पे जी लग गया या सी लग गया, तो उन सारे मिसमैचेस बेसिस को ये रिमूव करेगा। इसके लिए एंजाइम होता है dam methylase, mut H, mut L and mut S protein, DNA helicase two, single stranded binding protein, DNA polymerase third, exonuclease one and seven, R E rec J nucleus nuclease and exonuclease ten, DNA ligase. ये सारे काम करते हैं मिसमैच रिपेयर में। तो मिसमैच रिपेयर जो सिस्टम है वो चार फेसेस में है। पहला है कि मिसमैच को रिकॉग्नाइज करना है, वो कौन रिकॉग्नाइज करता है, mut S protein. Then repair enzyme को रिक्रूटमेंट किया जाएगा। Then third में क्या होगा, जो इनकरेक्ट सीक्वेंसेस हैं, मिसमैच हैं, उनको निकाल दिया जाएगा। और फोर्थ में क्या होगा, दोबारा से डीएनए पॉलीमरेज की हेल्प से सिंथेसिस स्टार्ट हो जाएगी।
अब डीएनए रिपेयर की वजह से जो डिसऑर्डर्स होते हैं, अगर ये करेक्ट ना हो तो फिर कौन कौन से डिसऑर्डर्स होते हैं? ज़ीरोडर्मा डिसऑर्डर मैंने बताया, इसमें वही होता है कि लाइट जैसे ही पड़ी तो सेंसिटिव होता है वो लाइट के लिए, और स्किन कैंसर के भी चांसेस होते हैं, ये भी एक तरह का डिफेक्ट है। उसके बाद है जेनेटिक डिफेक्ट हो जाते हैं, यूवी रेडिएशन अगर हमारे पास पड़ जाती है तो थायमिन डाइमर बन जाता है। और उसके बाद है कि इससे क्या होगा, इससे जो सेल यूवी रेस जो सनलाइट से आ रही होती है उसके लिए सेंसिटिव हो जाती है स्किन, स्किन के ऊपर ब्लिस्टर्स छाले पड़ जाते हैं एक तरह से। उसके बाद कई बार क्या होता है कॉर्निया का अल्सर भी हो जाता है, क्योंकि लाइट के लिए तो आईज पे भी इफेक्ट पड़ेगा, तो कॉर्निया का कैंसर या फिर स्किन कैंसर हो सकता है। दूसरा डिसीज़ है अटेक्सिया टेलेंजेक्टेशिया। इसमें क्या होता है, एक्सरेज एंड यूवी रेज के लिए सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, ये भी एक तरह का डिफेक्ट डिसीज़ है। और इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं, प्रॉब्लम आती है, पल्मोनरी इन्फेक्शन हो सकता है, इसमें आईजीई जो एंटीबॉडी होती हैं उनकी डेफिशिएंसी हो जाती है, प्रोग्रेसिव सेरिब्रल अटैक्सिया हो जाता है जो ब्रेन का पार्ट होता है उसमें डिफेक्ट आ जाता है। नेक्स्ट है ब्लूम सिंड्रोम। इसमें क्या देखा गया है, क्रोमोसोम की ब्रेकेज होती है और रीअरेंजमेंट होती रहती है। ये क्यों हुआ, क्योंकि डीएनए लाइगेज में डिफेक्ट आ जाता है, इस वजह से हुआ है। और इसमें फोटो सेंसिटिविटी जो है होती है, लाइट के लिए सेंसिटिविटी होती है। नेक्स्ट डिसीज़ है फॉनकोनिस अनीमिया। इसमें क्या हो जाएगा, इसमें डिफेक्ट जो होता है वो क्रॉस लिंकिंग डैमेज जो होता है उसका रिपेयर नहीं हो पाता है, तो यहाँ पे जो कैंसर के चांसेस होते हैं और जो क्रोमोसोमल इंस्टेबिलिटी है उस वो बढ़ जाती है। नेक्स्ट है hereditary non polyposis colon cancer. ये क्यों होता है, अगर मान लो डिफेक्ट हो मिसमैच रिपेयर में, मतलब मिसमैच रिपेयर काम ना कर रहा हो, और ये ज़्यादातर जो डिफेक्ट होता है वो क्रोमोसोम टू पे देखा गया है। तो ये वाला जो टॉपिक था DNA damage वाला एंड रिपेयर वाला, ये यहाँ पे ख़त्म हो गया।